प्रिय छात्रों नमस्कार। Free online coaching में आपका स्वागत है। जैसा कि आपका इंग्लिश का पेपर आने वाला है, तो इसके पहले मैंने आपको आईएमपी क्वेश्चंस टेक्स्ट बुक के और साथ ही साथ वर्क बुक के आईएमपी क्वेश्चन भी दिए हैं और इसके साथ साथ मैंने ट्रांसलेशन भी आपको दे दिए हैं। और जिन बच्चों ने अभी तक ये तीनों चीज़ें नहीं देखी हैं तो वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं और MP board math class 10th से जो प्लेलिस्ट बनी है उसमें आपको ये सभी चीज़ें मिल जाएंगी। अब उसके बाद मैं आपको do as directed देने वाला हूँ, जो पंद्रह do as directed हैं जो टॉप मोस्ट हैं और इसी तरीके से ही पूछे जाते हैं। हो सकता है वाक्य बदल जाए लेकिन उनका तरीका यही होगा। आपको नेगेटिव बनाने के लिए if unless का प्रयोग, सो that का प्रयोग, ये आते हैं। तो यदि आपने तरीका सीख लिया तो फिर इसको करने कि में कोई भी कठिनता आपको नहीं जाएगी, बहुत ही सरल है ये। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है he sings a song, make negative. तो इसमें ये कहा गया है, एक आपको वाक्य दिया गया है ही सिंग्स आ सॉन्ग और आपसे कहा गया है मेक नेगेटिव, मतलब इसका नेगेटिव बनाइए। तो नेगेटिव बनाने के लिए आपको यहाँ देखना है, यहाँ क्रिया में एस लगा है, ये तो पता चलता है कि इसमें कोई भी सहायक क्रिया भी नहीं है, तो ये प्रेजेंट सिंपल में है। जब क्रिया में एस लगा है तो आपको ध्यान रखना है, मैं यहाँ थोड़ा रफ में बता देता हूँ आपको। अगर जैसे क्रिया लिखी है सिंग, तो अगर क्रिया में एस लगा है तो आपको लगाना है डज, नेगेटिव इंटरोगेटिव बनाते समय। अगर क्रिया सिंगल लिखी है, एस नहीं लगा है, तो आपको लगाना है डू और फिर इंटेरोगेटिव या नेगेटिव बनाना है। जैसे नेगेटिव है तो डज not हो जाता है और इसका अगर क्रिया में एस नहीं लगा है तो डू लिखा है तो do not हो जाता है। और अगर क्रिया का सेकंड फॉर्म लगा है जैसे S A N G sang, तो यहाँ पे आपको did not का यूज कर देना है, did not. तो इस तरीके से ये बनाए जाते हैं। तो चूंकि यहाँ क्रिया में एस लगा है इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे इसका आंसर ही। फिर इसके बाद चूंकि एस लगा है तो he does not, does not, और फिर ये एस हट जाएगा, क्रिया अपने फर्स्ट फॉर्म में वापस आ जाएगी, तो he does not sing a song. इसके बाद आपको फुल स्टॉप लगा देना है। तो ये पहला वाक्य इस तरीके से आपको बनाना है। अब हम बात करेंगे सेकंड वाक्य की, Rajesh bought a cow, make interrogative. तो इसमें आपको देखना है राजेश ने एक गाय खरीदी, मेक इंटेरोगेटिव। तो इंटेरोगेटिव बनाने का क्या नियम है मैं आपको बता देता हूँ। इंटेरोगेटिव में आपको सहायक क्रिया आगे करनी होती है। सबसे पहले तो इस टेंस को पहचानिए, ये है पास्ट सिंपल। कैसे पता चला? ये बी you bye जो क्रिया होती है बाय, इसका सेकंड फॉर्म लगा है वॉट।
अब हम ये भी कह सकते हैं कि ये थर्ड भी हो सकता है, क्योंकि थर्ड भी क्या होता है, वॉट ही होता है। तो थर्ड फॉर्म अगर होता तो इसमें या तो हैज हैव होती कि सहायक क्रिया, या तो हैड होती, लेकिन यहाँ ना तो हैज हैव है और ना ही हैड है, ना सेल विल हैव है। तो इस हिसाब से हम बात करेंगे कि ये सेकंड ही है। तो इन इसका सेकंड फॉर्म है तो हम किसका इस्तेमाल करेंगे, डिड का। इंटेरोगेटिव नेगेटिव बनाते समय किसका इस्तेमाल करेंगे, डिड का। तो डिड का इस्तेमाल करेंगे और चूंकि हमें इंटेरोगेटिव बनाना है तो इसलिए डिड को हम आगे रख देंगे, तो ये बनेगा डिड। इसके बाद सब्जेक्ट राजेश, किसी का भी नाम होता है तो उसको आपको बड़े से ही शुरू करना है, राजेश का आर बड़े से बनेगा, डिड राजेश, और फिर क्रिया अपने फर्स्ट फॉर्म में वापस आएगी, तो जो ये हो जाएगी B U Y Y a cow. इसके बाद आपको बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ याद रखनी है, इंटेरोगेटिव वाक्य में जब भी सहायक क्रिया आगे हो तो इंटेरोगेटिव वाक्य में क्वेश्चन मार्क जरूर लगाते हैं। अगर ये क्वेश्चन मार्क आप नहीं लगा के आओगे तो आप हो सकता है आपके अंक काट लिए जाएं। इसके बाद नेक्स्ट लेते हैं, if you work hard you will succeed. If you work hard, यदि आप, इफ का मतलब होता है यदि और अनलेस का मतलब होता है यदि नहीं, और इफ़ यू वर्क हार्ड, यदि आप कड़ी मेहनत करते हो, यू विल सक्सीड, आप सफल हो जाओगे। अब इसमें हमें इफ़ के स्थान पर अनलेस का यूज करना है। तो जब हम इफ़ के स्थान पर अनलेस का यूज करेंगे तो आपको थोड़ा सा मैं नियम बता देता हूँ कि किस तरीके से होता है ये। हमेशा जो इफ़ का वाक्य होता है, ये जो है, अगर हम बात करें इफ़ का वाक्य जिस भी फॉर्म में होगा दूसरा वाक्य भी उसी फॉर्म में होगा। जैसे इफ़ वाला वाक्य अफर्मेटिव है, दूसरा वाक्य भी अफर्मेटिव होगा, क्योंकि इफ़ का मतलब होता है यदि, लेकिन अनलेस का मतलब क्या होता है, अनलेस का मतलब होता है यदि नहीं। तो यदि नहीं जब इसका मतलब होता है तो इसमें नहीं शब्द छुपा हुआ होता है किसमें, अनलेस में। तो जब ये लगता है तो अपने आप ये वाक्य कैसा हो जाता है, नेगेटिव। तो जब भी आप अनलेस लगाते हो तो आप नॉट भी लगा देते हो साथ में, क्योंकि इसमें नहीं लगा है। तो पहला वाक्य अपने आप ही बिना नॉट के ही नेगेटिव हो जाता है, क्योंकि इसमें अनलेस में अपने आप ही क्या छिपा हुआ है, नहीं। तो जब आप ये लिखोगे इफ की जगह पर अनलेस, तो अनलेस वाला वाक्य कैसा हो गया, नेगेटिव। तो दूसरा वाक्य भी आपको कैसा रखना पड़ेगा, नेगेटिव। जैसे इफ लगा है तो पहला वाक्य अफर्मेटिव है, इफ वाला वाक्य, तो दूसरा वाक्य भी क्या है, अफर्मेटिव, इसमें कोई नॉट नहीं लगा है। अगर ये पहला वाक्य अफर्मेटिव है, इसमें कोई भी नॉट नहीं लगा है, तो ये वाला वाक्य भी कैसा होगा, अफर्मेटिव, इसमें भी कोई भी नॉट नहीं लगा है। लेकिन जब आप अनलेस लगाओगे यहाँ पर इफ की जगह पर, तो पहला वाक्य कैसा हो जाएगा, नेगेटिव, क्योंकि इसमें नहीं छुपा है, तो दूसरा वाक्य आपको क्या करना पड़ेगा, नेगेटिव।
तो हम इसको कर लेते हैं। यहाँ पर हम यूज करेंगे अनलेस का, क्योंकि हमें इफ़ की जगह पर किसका यूज करना है, तो आंसर है हमें अनलेस का। तो हम यहाँ पर रख देते हैं unless you work hard, unless you work hard. इसका मीनिंग आपको पता है, यदि आप कड़ी मेहनत नहीं करते हो, अब इसमें नहीं आ गया तो ये पहला वाक्य कैसा हो गया, तो आंसर है पहला वाक्य कैसा हो गया, नेगेटिव। तो दूसरा वाक्य कैसा हो जाएगा, दूसरा वाक्य भी हो जाएगा नेगेटिव। तो यू विल नॉट, आपको नॉट मन से लगा देना है, यू विल नॉट सक्सीड, यदि तुम कड़ी मेहनत नहीं करते हो तुम सफल नहीं होगे। तो इस तरीके से ये वाक्य बन जाएगा। तो इफ़ और अनलेस इसी तरीके से लगाते हैं, आपको ध्यान रखना है कि इफ़ अनलेस किस तरीके से आपको लगाना है। नेक्स्ट लेते हैं, he watch television, correct the sentence. तो उन्होंने कहा है कि इसको सही करिए, इसमें कुछ गड़बड़ी है। तो बिल्कुल साफ नज़र आती है कि अगर सब्जेक्ट ही सी इट या किसी का नाम हो तो क्रिया में एस ई एस या आई ई एस लगता है, लेकिन इसमें तो कुछ भी नहीं लगा है। तो जिन क्रियाओं के लास्ट में सी एच होता है उसमें ई एस लगा देते हैं, तो ये हो जाएगा ही वॉचेस टेलीविजन। इस तरीके से ही वॉचेस टेलीविजन, ये इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है I did not go to school yesterday, मैं कल स्कूल नहीं गया। आ, क्यों नहीं गया? I was ill, क्या मैं कैसा था, बीमार था। I was ill, इल का मतलब होता है बीमार होना। Combine the sentence using because. अब हमसे बोला गया है कि बिकॉज का इस्तेमाल सही जगह पर कीजिए और दोनों वाक्यों को कंबाइन कीजिए, यानी कि दोनों वाक्यों को जोड़िए। तो अगर हम इसको बिकॉज का मीनिंग पता है तो आप बिल्कुल आराम से इसको जोड़ सकते हैं। I did not go to school, मैं स्कूल नहीं गया, बिकॉज यानी होता है क्योंकि। तो यहाँ पर यदि आप क्योंकि बीच में लगा देते हो तो आ, मैं स्कूल नहीं गया क्योंकि मैं बीमार था, तो ये वाक्य कंबाइन हो जाएगा। तो आपको इन दोनों वाक्यों के बीच में बिकॉज का इस्तेमाल कर देना है। तो पूरा लिखना है यहाँ से, तो यहाँ पर आपको यहाँ से पूरा लिख देना है यस्टरडे और बिकॉज आई वाज इल, तो ये बिकॉज का इस्तेमाल हो जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, hobby my games playing is, rearrange the sentence. ये भी रीअरेंज आपसे पूछा जाएगा क्वेश्चन में। अब जरूरी नहीं है कि यही वाक्य आए, लेकिन आप रीअरेंज करना सीख लेते हैं तो फिर आप पे बनने लगेगा। चलिए कर लेते हैं। तो रीअरेंजिंग में आपको ध्यान रखना है, इसमें लिखा है hobby my games playing is, तो इसका बनेगा, यहाँ पर देख लेते हैं गेम्स प्लेइंग यानी कि खेल खेलना, इज यानी है माई हॉबी, तो इसको इस तरीके से बना देते हैं। कुछ वाक्य तो आपको समझ में ही आ जाएंगे। गेम्स प्लेइंग इज़ यानी है माई हॉबी, माई हॉबी मतलब खेल खेलना मेरी हॉबी है। तो games playing is my hobby, मेरा शौक है। हॉबी का मतलब क्या होता है? शौक। तो ये रीअरेंज हो जाएगा। इसके बाद है he is very lazy, he can not go to school morning, he can not go to morning walk. ये लिखा है मॉर्निंग वॉक। अब इसमें सो that का इस्तेमाल करना है, तो सो that का इस्तेमाल बहुत ही सिंपल होता है। जिधर वेरी लिखा है वहाँ सो का इस्तेमाल कर देना है और दोनों वाक्यों को दैट से जोड़ देना है, बस सिंपल है। और यदि वेरी लिखा भी नहीं आता है तो भी आपको सहायक क्रिया के बाद सो का इस्तेमाल कर देना है। तो यहाँ पर वेरी की जगह पर सो लिख दीजिए आप। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा ही इज़ वेरी, वेरी की जगह पर क्या करना है? सो। तो वेरी हटा देते हैं और क्या कर देते हैं? So. He is so lazy, और वाक्य खत्म हो रहा है इसलिए वाक्य को दैट से जोड़ देते हैं। दैट, अब ये वाला पूरा that he can not, he can not go to morning walk, go to morning walk. तो इस तरीके से आप इन सभी चीज़ों को कर सकते हैं। और ये आप डू एज डायरेक्टेड जो है इनको सो that का यूज़ तो होना ही है, और इफ़ अनलेस तो आना है, as soon as no sooner than भी आ सकता है। और ट्रांसलेशन मैंने जो करवाए हैं वो अच्छे से आप देख लीजिए और उसी चैनल पर मिल जाएंगे। आप Free online coaching वहाँ पर सर्च करिए तो प्ले लिस्ट मिलेगी, उसमें आपको नाइन्थ में नहीं जाना है, टेंथ में जाना है। टेंथ में जो मैथ्स की प्ले लिस्ट है उसी में मैंने डाल दिए हैं, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। और उसके साथ साथ उसमें और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं तो आप वो देख सकते हैं। और डू एज डायरेक्टेड जो सेवन हमने क्वेश्चन किए हैं, इसके बाद और भी क्वेश्चन है तो इसके बाद लगातार कंटिन्यू में मैं डाल रहा हूँ और नेक्स्ट पार्ट अभी मैं थोड़ी देर बाद डालूंगा। तो अभी आप ये देखिए, उसके बाद मैं ये डालूँ। Thank you.